नमस्कार, हमारे साथ में इस समय है गोपामऊ विधानसभा क्षेत्र से विधायक व BJP प्रत्याशी श्याम प्रकाश, जिनका अंदाज ही अपने आप में अलग है और पिछले पाँच साल उन्होंने लगातार भ्रष्टाचार को लेकर के अपनी फेसबुक पोस्ट के जरिए अपनी ही पार्टी को परेशान किया है और उसके चलते उन्हें नोटिसें भी मिली हैं। लेकिन इनका कहना है कि हम क्षेत्र की जनता को परेशान नहीं देख सकते हैं और हम ऐसा सिर्फ इसीलिए करते हैं। उनसे ही बात करते हैं कि अभी तक क्या-क्या क्षेत्र में समस्याएं हैं और आने वाले समय में किस तरीके से लोगों के बीच में जा रहे हैं और क्या समस्याएं हल करेंगे।
BhartiyaJanataParty की सरकार में जनता को कोई समस्या नहीं है, सब कुछ चकाचक चल रहा है। किंतु एक जो सबसे बड़ी समस्या है आवारा पशुओं की, जिससे किसान और गांव के लोग परेशान चल रहे हैं। हमारी सरकार ने इस समस्या का समाधान के लिए बड़े पैमाने पर प्रयास किया, बड़े गौशाला बनाए गए। बाद में हर गांव सभा में एक गौशाला बनाने का निर्णय लिया गया, जिसमें काफ़ी काम हुआ है। और भविष्य में हाँ, हमारा और सरकार का प्रयास रहेगा कि किसानों की समस्या को प्राथमिकता से ख़त्म किया जाए।
एक आपने अभी जो है काऊ सेंचुरी को लेकर के काफ़ी आवाज़ बुलंद की और कहीं ना कहीं उसका एक मैसेज भी गया है, तो किस तरीके की वो सेंचुरी आप सोच रहे हैं और क्या आगे पहल रहेगी?
मैंने इस काऊ सेंचुरी के संबंध में पार्टी फोरम पे भी बात की थी और जिस प्रकार से रॉयल सफारी होते हैं, टाइगर रिजर्व एरिया होता है, मेरा अपना विचार है कि इस तरीके से प्रदेश में अगर चार पाँच स्थानों पे स्थान चिन्हित करके और बड़े बड़े काऊ सेंचुरी बना दिए जाएं और प्रदेश के सभी आवारा पशुओं को उसमें बंद कर दिया जाए तो किसानों की समस्या का समाधान हो सकता है।
अच्छा, इस समय क्षेत्र में आप जा रहे हैं, लोगों से लगातार मुलाकात करते रहते हैं, लगातार पाँच साल आप जनता के बीच में भी रहते हैं, लोगों से बात करते रहते हैं, जनता क्या बोल रही है?
जनता का तो यही कहना है कि विधायक जी ये आवारा पशु बंद कर दो, बाकी आप वोट मांगने न भी आओ तब भी आपको ही सब वोट दिए जाएंगे। सिर्फ एक ही शिकायत आ गई BhartiyaJanataParty की सरकार में कि आवारा पशुओं से किसान परेशान है और जिस दिन इस समस्या का पूर्ण रूप से निदान हो जाएगा उस दिन मुझे लगता है बहुत भारी प्रचंड बहुमत से BhartiyaJanataParty आएगी।
विपक्ष में कांग्रेस, सपा और बीएसपी है, ऐसे में आप अपनी फाइट किससे मानते हैं?
मेरे यहाँ हमेशा त्रिकोणीय संघर्ष होता है, पिछली बार भी हुआ था और मुझे लगता है बसपा और सपा से ही मेरी फाइट होगी, कोई भी आगे पीछे हो सकता है नंबर दो पे।
अच्छा, आप थोड़ा सा अपने देसी अंदाज में लौट चलते हैं। आप चूँकि ग्रामीण परिवेश से भी आते हैं, आपका बेटा भी लगातार लोगों के बीच में काम करता रहता है, कई सवाल आते रहते हैं और कई बार फेसबुक और अलग-अलग सोशल मीडिया पे आपको निशाना भी बनाया जाता है, तो उसको लेकर के परेशान होते हैं क्या कभी?
नहीं, मैं इस संबंध में परेशान नहीं होता हूँ, क्योंकि मैं हमेशा अपने जनता के हितों की बात करता हूँ, उनकी जो कष्ट होते हैं उनकी बात करता हूँ और जहाँ भी मुझे भ्रष्टाचार दिखाई पड़ता है मैं उस पर हमेशा आवाज़ उठाने का काम करता हूँ, जिससे हमारी जनता भी हमसे, हमारे इन कामों से संतुष्ट रहती है और हमारे साथ रहती है।
सरकार ने अभी एक पत्र जारी किया है जिसमें जनता को बताया गया है कि हम आपके साथ ये करेंगे वो करेंगे, बहुत सारी चीज़ें गिनाई गई हैं, तो वो कैसे मानते हैं और कैसे देखते हैं उसको?
हमारी सरकार ने जब भी जिस किसी भी चुनाव में जो भी संकल्प पत्र जारी किया है और सरकार बनने के बाद उस पर पूर्ण रूप से काम करने का हमेशा काम किया है। इस जो हमारा संकल्प पत्र जारी हुआ है, निश्चित ही सरकार बनने के बाद इन सभी मुद्दों पर प्राथमिकता से काम किया जाएगा।
अखिलेश जी कहते हैं कि वो सर्दी गर्मी वाली कहानी जो चल रही है उसको लेकर के आपका क्या रहता है रुख, क्योंकि आप लगातार चुटकी लेने के लिए जाने जाते हैं, तो ऐसे में अखिलेश जी के बयानों को आप किस तरीके से देखते हैं?
अब अखिलेश जी का बयान है तो बड़े पैमाने पे है और सर्दी गर्मी तो आती जाती रहती है, कभी कम हो जाती है, कभी ज़्यादा हो जाती है, कभी बढ़ा दी जाती है, कभी घटा दी जाती है। ये राजनीतिक स्टंट है, इन पर तो बात होती रहती है।
तो बड़ी ही बेबाकी से अपने सवालों, हमारे सवालों का जवाब इन्होंने दिया है और बड़ी ही बेबाकी से वो जवाब देते भी हैं। आप देखते रहिए PublicAdda और नीचे जो लाल वाली लाइन है उसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।